SRIRAM's IAS, serving the nation since 1985. अब ऑफलाइन हो या online, we are the lifeline. दोस्तों, यूनाइटेड स्टेट्स में donald trump के बाद अगर किसी की चर्चा हो रही है तो वो है elon musk, क्योंकि उनका एक बहुत बड़ा रोल रहा है trump की जीत में। इसलिए trump ने एक इनिशिएटिव लिया है, that is DOGE। आप ऑल अराउंड दी मीडिया आज इसकी बातें सुन रहे होंगे, इसकी चर्चा सुन रहे होंगे कि आखिर DOGE है क्या। तो DOGE is basically department of government efficiency, an agency through which Elon Musk and Vivek Ramaswamy will keeping a check on the entire US government. मतलब यूएस गवर्नमेंट और ब्यूरोक्रेसी में आज जो भी बेफजूल खर्च हो रहे हैं, जहां भी काम में ढील दी जा रही है, खास करके रेड टेपिज्म जैसे इशूज को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और यहां उन गवर्नमेंट एम्प्लॉयज के ऊपर में डायरेक्ट एक्शन लेने की बात की जा रही है जो अपने काम में ढील देते हैं या फिर सही से काम नहीं करते हैं। मान लो कल को elon musk को ऐसा लगे कि गवर्नमेंट में मान लो एक डिपार्टमेंट है जिसका एज सच बहुत ज्यादा यूज नहीं है, बेफजूल है वो, तो यहां मोस्ट प्रोबेबली उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट को वो डाइल्यूट कर देंगे और इसके साथ हो सकता है किसी एक पर्सन को सामने ले आएंगे। कई बार क्या होता है, एक डिपार्टमेंट के अंदर में बहुत सारे लोग काम करते हैं, राइट, बहुत सारे एम्प्लॉयज रहते हैं, तो हो सकता है वो ऐसे किसी एक को ले आए जो उन सबका काम वो अकेले हैंडल कर सकता है। एंड मोस्ट प्रोबेबली इसकी भी पॉसिबिलिटीज है कि कल को एआई जैसी जो टेक्नोलॉजी है वो कहीं ना कहीं इंटीग्रेट करने की कोशिश करें आने वाले वक्त में गवर्नमेंट सेटअप के अंदर में। तो ये एक कहीं ना कहीं एक रिवॉल्यूशनरी मेजर हो सकता है, लेकिन इसके साथ में एट द सेम टाइम काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म भी फेस करने को देखने को मिल सकता है, खास करके जो करंटली यूएस की गवर्नमेंट एम्प्लॉयज हैं तो वो आज के वक्त में इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव को बिल्कुल भी पसंद नहीं करेंगे। और देखो, इन सब के साथ यहाँ कई लोगों का कहना है कि trump यहाँ पर अपनी जो प्रोजेक्ट 2025 है वो उसे पूरा करना चाहते हैं और यहाँ पे इस चीज की शुरुआत की जाएगी by dismantling department of education. और इस चीज के ऊपर मैं काफी ज्यादा चर्चा भी किया गया है, काफी सारे न्यूज आउटलेट्स ने इसके ऊपर में कवर भी किया है that ultimately यहाँ पर trump और elon musk का प्लान है कि कैसे भी करके सबसे पहले उनका टारगेट होगा डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, क्योंकि देखो donald trump काफी पहले से क्रिटिसाइज करते आ रहे हैं डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन को, जिसकी शुरुआत वैसे 1979 में की गई थी बाय प्रेसिडेंट जिमी कार्टर। वैसे यहां पे donald trump का कहना है that it is an example of unnecessary government control, we are absolutely at bottom, we are on the worst right in education despite spending 3 times more than other nations. हम लोग खर्च बहुत ज्यादा कर रहे हैं एजुकेशन में, लेकिन इसका रिजल्ट एज सच बहुत ज्यादा निकल, निकल कर नहीं आ रहा है। तो इस तरह की बातें यहां पर donald trump ने पहले रखी भी थी, अब हो सकता है वो इसके ऊपर में काम भी करने लगेंगे बहुत जल्द। Now let me explain you some of the important aspects of project 2025 of Trump. Actually क्या है ये सबसे पहले समझो। एक्चुअली ये लिस्ट ऑफ रिफॉर्म्स है जो कि donald trump लाना चाहते हैं यूएसए में।
और उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है, स्पेसिफिकली डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस, वो एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है। अब यहां पर trump का प्लान यह है कि कैसे भी करके डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस को डायरेक्ट कंट्रोल में ले आना है। That means it will be placed under direct presidential control and that is basically a very controversial idea, जिसे बेसिकली कहा जाता है, ये एक थ्योरी है that is unitary executive theory, और इसके माध्यम से trump डायरेक्ट एक्सरसाइज करना चाहते हैं power on department of justice and that is I mean making the things very controversial here. और फिर दूसरी तरफ हम अगर बात करें तो इवन इस तरह के भी चेंजेस लाने की बात कर रहे हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कई सारे लोगों ने तो ये भी कहा था कि trump आकर एक तरीके से एबॉर्शन को बैन कर देंगे, right, national wide abortion ban. तो इस तरह का चीज एक्चुअली कहा गया, लेकिन डायरेक्टली बैन शायद नहीं लगाया जाए, लेकिन इसके ऊपर में कुछ स्ट्रिक्ट मेजर्स लिया जा सकता है, कुछ स्ट्रिक्ट लॉज पास किया जा सकता है donald trump के रिजीम के अंदर में। यह भी आपको एक बहुत बड़ा चेंज देखने को मिल सकता है। And then after that we have immigration, और इमिग्रेशन में तो कुछ बड़े बड़े कदम उठाने की बात की गई है trump के द्वारा। For example largest deportation programme in America's history, तो इस तरह की चीजें trump ने कहा है, क्योंकि वो बिल्कुल कह रहे हैं कि हम इलीगल इमिग्रेंट्स को आने देंगे नहीं, और जो आए भी हैं उनको हम जल्द से जल्द हटाएंगे। तो इन सारे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट के ऊपर में जो कंट्रोवर्शियल एस्पेक्ट है प्रोजेक्ट 2025 के अंदर में, ये हमें होते हुए दिख सकता है जल्द ही trump के रिजीम के अंदर में। और एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, क्योंकि जिस तरह का आज के वक्त में कंटिन्यूसली यूएसए डेप्ट फेस कर रहा है, राइट, तो ये एक बहुत बड़ा इशू है जिस पे trump काम करना चाहते हैं। मतलब आज के वक्त में अराउंड 35 ट्रिलियन यूएस डॉलर का डेप्ट है यूएस के ऊपर में, and that is a huge number, क्योंकि इसका जो इंटरेस्ट पेमेंट है वो बहुत बड़ा है। और इस वजह से क्योंकि आज के वक्त में यूएस काफी सारे इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स भी फेस कर रहा है, जो trump जल्द से जल्द इसे मिटिगेट करना चाहते हैं, इसे हटाना चाहते हैं, तो इस वजह से हमें देखने को मिल सकता है कि जो कुछ भी खर्च एक्स्ट्रा हो रहा है इसे कहीं ना कहीं कम करने की कोशिश करी जाएगी, और यही यहां पर DOGE का मकसद होगा। यहां पर ऑब्वियसली elon musk और vivek ramaswamy मिलकर ये कोशिश करेंगे कि जहां पर भी एक्स्ट्रा पैसा जा रहा है, बेफजूल खर्च हो रहा है, उसे जल्द से जल्द कट किया जाए ताकि उसका यूज किया जा सके इन सारे डेप्ट पेमेंट को क्लियर करने के लिए। तो ये इसका कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा मोटिव हो सकता है। अब देखो, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके माइंड में हिट कर रहा होगा कि क्या हम इस तरह की इनिशिएटिव्स ले सकते हैं अपनी कंट्री में, या ऑल अराउंड the world क्या इस तरह के बाकी कंट्रीज ले सकते हैं। तो देखो, बाकी कंट्रीज कुछ ऐसी कंट्रीज है जो बिल्कुल इंप्लीमेंट कर सकती हैं धीरे धीरे करके, अगर ये सक्सेसफुल रहता है। अब ये देखना होगा कि जब ये ओवरऑल trump इस तरह की इनिशिएटिव लेंगे, ये एक्चुअली ऑन ग्राउंड कितना सक्सेसफुल रहता है। और दूसरी जो बात इंपॉर्टेंट यहां पर हो जाती है इंडिया के लिए, शायद ये इतना प्रैक्टिकल नहीं हो। इसका एक रीजन है क्योंकि आज हम जिस तरह की पॉलिटिकल एनवायरनमेंट में रहते हैं, वहां पर अगर एक छोटा सा भी हम रिजर्वेशन को लेकर बात करते हैं तो वोट काफी ज्यादा कट जाते हैं, राइट। तो यही सारी चीजें, क्योंकि हम यहां पर देखें trump के केस में कि लोगों ने वोट दिया है इस चीज के लिए, यहां पर शायद उल्टा हो कि वोट कट जाए, बहुत पॉसिबिलिटी है।
और अगर मान लो कि इस तरह की बात हम करें कि बहुत लार्ज नंबर में गवर्नमेंट जॉब्स को रिड्यूस करना स्टार्ट कर दे, तो maybe it will be a challenge for India. But future में अगर इस तरह की इनिशिएटिव्स, इस तरह के लीडर्स सामने आते हैं जो फ्यूरियसली आकर सामने इस तरह की बात कर सकें, लोगों को समझा सकें कि इसके क्या फायदे हैं, तो मे बी पॉसिबल हो सकता है। बट ये सारी चीजें फ्यूचर के लिए हैं। तो इन फ्यूचर अभी आपको जो कुछ भी डेवलपमेंट्स देखने को मिलेगा, जो भी अपडेट्स मिलेंगे इस टॉपिक से रिलेटेड, क्योंकि ये सारी चीजें अभी लगातार न्यूज में रहने वाली हैं, तो आपको उन सारे अपडेट्स के लिए what you need to do is to subscribe Shriram IAS channel अगर अभी तक आपने नहीं किया है। And at last, may God bless you all.